Question number eight, prove that the following numbers are irrational. हमें प्रूव करना है कि cube root of two and cube root of three and fourth root of five, these all are irrational numbers. कैसे प्रूव करेंगे? इन सभी को प्रूव करने के लिए हमारे पास एक मेथड है जिसको बोलते हैं कॉन्ट्रडिक्शन मेथड। कॉन्ट्रडिक्शन मेथड को थोड़ा सा शॉर्ट में समझ लेते हैं। यदि मान लीजिए एक आदमी है और वो आदमी पुअर है, तो हमें प्रूव करना है कि यह आदमी पुअर है। कैसे प्रूव करेंगे? Prove that he is poor. तो कॉन्ट्रडिक्शन मेथड से हम कर लेंगे आसानी से। कैसे करेंगे? जो हमारा यहाँ पर प्रूव करना है कि ही इज़ पुअर, ये प्रूव करना है, तो इसका अपोजिट यहाँ पर मान लेंगे। सपोज that, तो हमने यहाँ मान लिया कि suppose that he is rich. यदि वह रिच है, हमने माना है यहाँ पर, तो हमें इसके बारे में क्या मिलेगा? हम जाएंगे इनके घर और बोलेंगे कि चलिए अपना अकाउंट नंबर दिखाइए, मतलब बैंक का जो आपके बैंक में कितने पैसे हैं वो बताइए। तो इन्होंने बैंक में जब दिखाया तो इनके बैंक में जीरो रुपीज़ मिले। तो इनके बैंक में पैसा है ही नहीं, तो ये रिच कैसे हो सकते हैं? तो यहाँ पर जो फैक्ट मिला हमें, यह, यह जो है कॉन्ट्रडिक्ट करता है इस फैक्ट, इस बात को। तो कॉन्ट्रडिक्ट करने का मतलब क्या हो गया कि जो रिजल्ट मिला वह इसके अनुसार नहीं मिला, जो हमने सपोज किया था उसके अकॉर्डिंग हमें रिजल्ट यहाँ पर नहीं मिला है, इसलिए जो हमने सपोज किया था वो गलत है। तो यह गलत है तो फिर सही क्या है? जो हमारा इनिशियल स्टेटमेंट था कि ही इज़ पुअर, यही सही है। तो इस तरीके से हम प्रूव करेंगे यहाँ भी। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हमें प्रूव करना है to prove cube root of two is an irrational number. तो जैसा कि मैंने बताया, सबसे पहले इसको सपोज कर लेंगे कि cube root of two is a rational number. सबसे पहले हमने इसके अपोजिट सपोज कर लिया कि cube root of two is a rational number. यदि हम रेशनल नंबर मान रहे हैं तो इसको पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखना होगा। So we can write cube root of two को हमने लिख दिया पी अपान क्यू के फॉर्म में। तो पी अपान क्यू के फॉर्म में लिखे हैं तो हमें ये पी अपान क्यू के बारे में कुछ बताना होगा कि आखिर पी और क्यू में क्या है ऐसा कि हम इसको माने हैं। तो देखिए, कोई भी रेशनल नंबर यूनिक नहीं होता, इसीलिए हमें इसको जो हमने पी अपान क्यू लिया है यह हम स्टैंडर्ड फॉर्म में लिए हैं, हम ऐसा माने हैं। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है? जैसे वन अपान टू है, वन अपान टू इक्वल होगा टू अपान फोर के, क्योंकि ये इसके इक्विवेलेंट है, और two up one upon two three upon six के भी बराबर होगा, फिर फोर अपान एट के भी बराबर होगा। ऐसे आप इनफाइनाइट रेशनल नंबर लिख सकते हैं जो वन अपान टू के एकदम बराबर होंगे। तो ये बताइए, यहाँ पर जो सपोज किए हैं हम क्यूब रूट ऑफ टू को पी बाई क्यू के फॉर्म में, इनमें से किसको लिए हैं? मतलब ऐसा ही तो कोई पी बाई क्यू होगा, पी बाई क्यू फॉर्म का नंबर इसमें से ही कोई होगा।
तो जब ऐसा होगा तो इनमें से इसको लिए हैं यहाँ पर, या इसको लिए हैं, या इसको लिए हैं, ये हमें पहले ही पहले मान लेना है। तो हमने इसको लिया है स्टैंडर्ड फॉर्म वाला। तो हमने यहाँ सपोज किया कि P और Q, P and Q have no common factor other than one. तो इन दोनों में वन के अलावा कोई और फैक्टर नहीं है, हमने ये माना है, ठीक है, स्टैंडर्ड फॉर्म। अब यहाँ पर देखिए हमें क्या रिजल्ट मिलता है। हमें कुछ ऐसा रिजल्ट मिलेगा जिसमें P और Q का एक और फैक्टर मिल जाएगा, लेकिन हमने यहाँ पर माना कुछ और है और कुछ और मिलेगा, तो उसी वही हमें कॉन्ट्रडिक्शन पैदा कर देगा, और वही जब कॉन्ट्रडिक्शन पैदा करेगा तो उसी से प्रूफ होगा। तो अब समझिएगा ध्यान से, इसके आगे पढ़ते हैं कि कैसे इसमें हम टू फैक्टर, एक और अदर फैक्टर फाइंड करेंगे। तो यहाँ पर पहले हम बोथ साइड्स में क्यूब ले लेंगे, क्योंकि यहाँ पर क्यूब रूट है। तो taking cube on both sides, जब क्यूब लेंगे यहाँ पर तो देखिए यहाँ टू बाहर निकल जाएगा, क्योंकि क्यूब रूट था वहाँ पर क्यूब लेंगे तो ये थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा। आप जानते होंगे ऐसे कि क्यूब रूट का मतलब होता है two to the power one upon three, और जब इसका हम पावर थ्री पावर लेंगे तो ये थ्री थ्री कट जाएगा, तो केवल बचेगा टू, इसलिए यहाँ पर टू हो गया। और यहाँ पे हो जाएगा P cube upon Q cube. अब यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे तो मिलेगा हमें two Q cube is equal to P cube. अब यहाँ पर समझने वाली बात है, ध्यान समझिएगा। यहाँ पर जो नंबर दिया हुआ है टू क्यू क्यूब, यह नंबर टू से डिविजिबल है, मतलब इस नंबर को टू डिवाइड कर सकता है। जैसे यहाँ पे टू क्यूब को यदि हम टू से डिवाइड करें तो टू वन जा टू और टू कट जाएगा वन जा, यहाँ बचेगा केवल क्यू थ्री, है ना। तो ये Q to the power three आया यहाँ डिवाइड करने पर, इसका मतलब कि हम लिख सकते हैं यहाँ पर सिंस टू डिवाइड्स, ठीक है, टू जो है टू क्यू क्यूब को मतलब इसको डिवाइड करता है। जब टू यहाँ पर इसको डिवाइड कर रहा है, it means to जो है पी क्यूब को भी डिवाइड करेगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों बराबर हैं। यदि इसको कोई नंबर डिवाइड करेगी तो इसको भी डिवाइड करेगा वो नंबर। तो two divides P cube also. But यहां पर ध्यान दीजिएगा, टू यदि पी क्यूब को डिवाइड करता है तो हमारे पास एक थ्योरम है जिसमें यदि टू प्राइम नंबर है, है ना, बट टू is prime, तो हमारा थ्योरम क्या कहता है कि यदि कोई नंबर प्राइम है और वह नंबर किसी नंबर के क्यूब को डिवाइड करता है तो इसका मतलब यह है it means two divides P also, माने क्यूब को डिवाइड करेगा तो उसके पी को भी डिवाइड करेगा। कहने का मतलब यह है कि यदि टू पी क्यूब को डिवाइड करता है तो वह टू जो है केवल वो नंबर जो पी था उसको भी डिवाइड करेगा। टू डिवाइड्स पी आल्सो।
ये हमारा थ्योरम है जो आप पढ़ेंगे बीएससी में प्रूव करेंगे, इसलिए। तो यहाँ पर जब हमें मिल गया कि टू डिवाइड्स पी आल्सो, तो ये बताइए जब कोई नंबर किसी को डिवाइड करता है तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब कि two is a factor of P. जैसे कि हम पी को मान लेते हैं, यहाँ पर एक एग्जाम्पल के तौर में दिखाता हूँ आपको। पी को मान लीजिए कि पी है आपका सिक्स, और हम जानते हैं कि two divides, two divides P. जब टू पी को डिवाइड करता है इसका मतलब कि टू से यदि हम सिक्स को डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, टू थ्री जा सिक्स और जीरो हो गया, तो मतलब कि टू जो है सिक्स को डिवाइड करता है यहाँ पर, क्योंकि रिमाइंडर जीरो आ गया। तो यहाँ पर जब ऐसा है तो हम यहाँ से एक और बात हम समझ रहे हैं कि two is a factor of P, two is a factor of P. यदि यह डिवाइड करेगा तो फैक्टर भी होगा, मतलब टू यदि पी को डिवाइड करता है तो टू पी का फैक्टर भी होगा। कैसे? देखिए टू यदि सिक्स को डिवाइड करता है तो सिक्स का टू एक फैक्टर भी होगा। तो देखिए सिक्स को हमने फैक्टराइज किया तो टू एक फैक्टर भी है, तो वही बात हमने यहाँ पे लिखा है कि two is a factor of P, यदि टू डिवाइड करता है पी को तो ठीक है। और ये जो स्टेटमेंट मिला है बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। अब इसके आगे बढ़ते हैं, हमें करना क्या है, अब टू एक फैक्टर है पी का, तो हमें अब ये भी लाना पड़ेगा कि टू जो है क्यू का भी फैक्टर है, तो क्यू का फैक्टर टू को बनाने के लिए हमें इसके आगे बढ़ना होगा। तो यहाँ पहले सपोज कर लेंगे, let, let P is equal to two K. लेकिन आप सोच रहे होंगे कि P is equal to two K क्यों माना मैंने, तो क्योंकि टू फैक्टर है पी का, इसीलिए पी को हम टू इंटू समथिंग कर सकते हैं, माने पी को हम टू का मल्टीपल बना सकते हैं। जैसे यहीं पर देखिए टू जो है सिक्स को डिवाइड करता है, ठीक है, तो हम सिक्स को टू इंटू के समथिंग लिख सकते हैं। अब के में क्या आ जाएगा, के की वैल्यू क्या होगी यहाँ पर, थ्री और वन का जो मल्टीप्लिकेशन होगा वहीं के की वैल्यू होगी। यहाँ पर, यहाँ पर सिक्स पता है, पी का वैल्यू पता है यहाँ पर, इसलिए हमें यहाँ पर के की वैल्यू मिल जा रही है थ्री, बट यहाँ पर पी का वैल्यू पता नहीं है, इसीलिए हम जनरल वे में मान लेंगे कि पी बराबर टू के। तो यहाँ पर लिख भी लेंगे के is some integer. अब पी बराबर टू के की जो वैल्यू है वह हम इस इक्वेशन में रख देंगे। यहाँ पर मान लीजिए फर्स्ट है, तो इस p is equal to two K की वैल्यू हम रखेंगे इस फर्स्ट में, क्या मिलेगा, two Q cube is equal to P के जगह पर टू के लिखेंगे यहाँ पर, तो हो जाएगा टू के का होल क्यूब, ठीक है। थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, यहाँ टू टू जा टू टू जा फोर टू जा एट हो जाएगा, तो एट के क्यूब। यहाँ दोनों तरफ यदि हम टू से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर टू कैंसिल होगा तो मिल जाएगा क्यू क्यूब, यानी dividing by two on both sides. तो यहाँ पे टू से डिवाइड करेंगे टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे टू से डिवाइड करेंगे तो फोर आ जाएगा। तो यहाँ पे लिख सकते हैं टू वन जा टू एंड टू फोर जा एट, तो ये हो जाएगा फोर के क्यूब। अब ये बताइए फोर के के क्यूब ये भी टू से डिविजिबल है, है कि नहीं? यदि फोर के क्यूब को टू से डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, टू वन जा टू और टू टू जा फोर, इसका मतलब कि आराम से टू ये टू से डिविजिबल है। तो यहाँ पर इसी बात को लिख देंगे, two divides four K cube, it implies two divides Q cube. देखिए टू यदि फोर के क्यूब को डिवाइड करता है तो टू क्यू क्यूब को भी डिवाइड करेगा, क्योंकि ये तो इक्वल है दोनों। तो यहाँ से प्रिंसिपल लगा देंगे बट टू is prime. यहाँ पे थ्योरम जो हमने यहाँ पर लगाया था ठीक वही यहाँ भी लगाएंगे, but two is prime, two is prime. तो टू यदि प्राइम है तो यहाँ पर हम लिख देंगे टू डिवाइड्स क्यू आल्सो। अब यहाँ से क्या मिल जाएगा हमें, यहाँ से ये मिलेगा कि two is a factor of Q. अब यहाँ पर जो हमने पाया रिजल्ट, अब इन्हीं दोनों का यूज करना है। देखिए ध्यान से कौन सा, देखिए यहाँ पर जो हमने पाया two is a factor of Q, और यहाँ पे जो पाया हमने two is a factor of P. यहां से क्या पता चल रहा है, यहां से ये पता चल रहा है कि two is a factor of P and Q. हमें मिल गया कि two is a factor of P and Q. यदि पी और क्यू का फैक्टर है तो यह बात तो कंट्राडिक्ट हो गई ना। मतलब यहाँ से हमने जो माना था स्टार्टिंग में, यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ पर हमने माना था कि पी और क्यू, पी और क्यू के बीच में केवल एक ही फैक्टर होगा, कॉमन फैक्टर क्या होगा, केवल वन होगा, बट यहाँ पे टू भी मिल गया कॉमन फैक्टर। तो ये रिजल्ट गलत कैसे आ गया? मतलब जो हमने शुरू में माना था कि केवल वन ही फैक्टर होगा पी और क्यू में, बट ये टू भी एक कॉमन फैक्टर बन गया पी और क्यू का। हमने यहाँ पर रिजल्ट में अच्छे तरीके से, सही तरीके से सॉल्व करते करते लाए हैं, तो कैसे हमें एक और नंबर भी मिल सकता है? जरूर हमने कुछ गलत सपोज कर लिया था स्टार्टिंग में। तो हमने जो टू यहाँ पे जो फैक्टर, यहाँ पे जो एक रिजल्ट मिला है, यह जो बात है यह कॉन्ट्रडिक्ट करती है इस फैक्ट को जो हमने माना था स्टार्टिंग में। और जब हम माने थे तो यह जो रिजल्ट है वो आया था किसकी वजह से, जो यहाँ सपोज किया गया था। तो हमारा सपोजिशन ही रॉन्ग है। तो इसके बाद हम लिख सकते हैं कि our supposition is wrong, means हमने जो सपोज किया था कि suppose that cube root of three is a rational number, this is wrong. तो हमने यहाँ लिख दिया this contradicts the fact that P and Q have only one as common factor.
तो यहाँ से जो मैंने लिखा है P and Q have only one as common factor, इस बात को, ये जो बात है, इस चीज़ को जो हमने माना था स्टार्टिंग में, इस फैक्ट को, यह जो फैक्ट है वो कॉन्ट्रडिक्ट कर दिया। कॉन्ट्रडिक्ट करने का मतलब होता है कि अपोजिट दे देना, अपोजिट रिजल्ट दे देना। तो यहाँ पर अपोजिट रिजल्ट मिल चुका है। तो जब ये कॉन्ट्रडिक्ट कर दिया तो हम आगे लिख सकते हैं कि so our supposition is wrong. तो हमने जो यहाँ पर स्टार्टिंग में देखे, यहाँ पर स्टार्टिंग में जो हमने सपोज किया था, suppose that cube root of two is a rational number, ये जो सपोज किया था यही रॉन्ग है, दिस इज रॉन्ग, हमने रॉन्ग सपोज कर लिया था, इसीलिए हमारा जो यहाँ पर रिजल्ट है वो एब्सर्ड आ रहा है, ये गलत आ रहा है। So cube root of three is an irrational number. ठीक ऐसे ही आप प्रूव कर सकते हैं इन सभी को भी। देखिए जो हमने रूट टू यहाँ पे टू लिखा था, तो इसके केस में आप केवल थ्री लिख देंगे। जैसे यहाँ पर आपको देखना है तो फोर्थ रूट ऑफ फाइव है, तो यहाँ पर जब करेंगे, जैसे कि यहाँ पर मानेंगे आप कि fourth root of five to the power four equal to P by Q to the power four, ऐसा होगा, ठीक है ना। यहाँ पर ऐसे मानेंगे, फिर यहाँ पर जो होगा ये हो जाएगा फाइव, क्योंकि फोर्थ पावर कट जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा P to the power four upon Q to the power four. तो यहाँ पर भी क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप करेंगे, फिर सेम टू सेम सारा कुछ वही लिखना है, बस यहाँ पर, यहाँ पर आ जाएगा five Q to the power four, ऐसे आ जाएगा। फिर बोलेंगे कि this number is divided by five, so लिखेंगे यहाँ पर कि five, five divides five Q cube, यहाँ पर फिर लिखेंगे यहाँ पर फाइव डिवाइड्स पी क्यूब, ऐसे करते हुए करेंगे। दिस इज गुड. और आप प्रैक्टिस करिएगा इन सभी को, ठीक है, इन दोनों को प्रैक्टिस करिएगा और बताइएगा कि हाँ आपने सॉल्व कर लिया है। Then I will be very happy. Thank you so much for watching. Bye.